नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
माघ महीने में शुक्ल पक्ष की पंचमी को बसंत पंचमी कहा जाता है। ये एक अबुझ मुहूर्त है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार पूरे दिन कोई दोष नहीं होता है। बसंत पंचमी से मौसमों के राजा वसंत का शुभारंभ हो रहा है, यानी फसलों के पकने की ऋतु आ गई है। प्रकृति आज से नया रूप लेने लगेगी। सरसों के सुंदर पीले फूल खिलने लगे हैं। आम की टहनियों पर बोर और टेसू पर फूल आने लगे हैं। आज ज्ञान की देवी सरस्वती का जन्म उत्सव है। आने वाले दिनों में प्रकृति अपने सुंदरतम रूप में प्रकट होगी। रूप, रस, गंध, स्पर्श और शब्द यानी पांचों इंद्रियों का अधिक गहराई से अनुभव होगा। आज हर तरह की रचनात्मक शिक्षा आरंभ करने का अच्छा दिन है। आज से छोटे बच्चों को पहली बार अक्षर लिखना सिखाया जाता है। शिक्षा, संगीत और कला की देवी सरस्वती को उनके प्रिय पीले रंग के फूल अर्पित किए जाएंगे और ज्ञान पाने और आलस्य से, अज्ञानता से बाहर आने की प्रार्थना की जाएगी। मान्यता है कि सृष्टि रचते समय ब्रह्मा जी ने कमंडल से जल छिड़का, जिससे देवी सरस्वती प्रकट हुई। इनके हाथ में पुस्तक, फूल, कमंडल, वीणा और माला थी। जैसे ही देवी ने वीणा बजाई, चारों ओर वेद मंत्र गूंज उठे।
बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।